तो कहेंगे क्यों मैंने इसलिए मैंने क्लू नहीं दिया और आप इसलिए गैस नहीं कर पाते केल्टन टेक्स सॉल्यूशन्स नाम की कंपनी इस कंपनी का मार्केट कैप है साथ सो करोड रूपे का प्रमोटर्स का 59-60% का स्टेक है और इस स्टॉक ने पहले सो तक के लेवल्स उसके पार के लेवल्स देखे हुए और एक बाद फिर से हुई तो डिटल स्पेस में ही इस कंपनी की हुई जहां पर एक कंसल्टिंग और तमाम सिवाय मौया कराती है क्या करती है डिटल ट्रांस्वर्मेशन में है तो अक्रॉस एवरी कस्टमर टच पॉइंट आपको एक कंपनी नजर आएगी डिटल इंटिग्रेशन पे है तो जितने भी डॉट्स है उनको करेंट करके देती है आपको डिटल इंटर्प्राइस के तौर पे तो साप सॉलूशन से एंड टो एंड वो डिलिवर करती है और एक सर्टिफाइड साप गोल्ड पार्टनर है डिटल कॉमर्स और मार्केटिंग में है आउट्सोर्स प्रड़क्ट डिवलाप्मेंट पे है और आयोटी यानि की इंटरनेट ऑफ तिंग्स एनेबल प्लाटफॉर्म्स और सॉलूशन भी मोहिया कराती है यूएस, यूरोप, इंडिया और एशिया पेसिफिक इन जोग्रफीज में इस कंपनी का प्रेजेंट है और मैं नोटिस करना था कंजिस्टेंटली ये कंपनी लुकाउट पर रहती किसी कॉम्पेटिटिव एच के छोटी है और इसलिए एचाहिल भी आपको नजर आएगी ये कंपनी 4 बार Deloitte Technology Fast 50 India लिस्ट में शुमार हो चुकी है, ये कंपनी Forbes Asia की Top 200 Companies Under a Billion List का पार्ट है, ये कंपनी Integration Partner of the Year Award जी चुकी है लंडिन में, इस तरह की Pedigree की कंपनी की मैं बात कर रहा हूँ, इस कंपनी की Client List आपकी स्क्रीन पर आएगी, Start-Up से लेके Fortune 500, सब इस कंप मारकी क्लाइंट्स आप आपकी स्क्रीन्स पे नज़र आएंगे और स्टार्टप्स में कौन सा नाम आपको आता है जबॉंग, स्नापडील, ये भी डॉट कॉम, फिलिपकार्ट, मेकमाईट्रिप, पेटीम, पॉलिसी बजार सब इस कंपनी की क्लाइंट्स है इस कंपनी ने हाल में Z5 के साथ एक लिगसी से नेक्स जेनरेशन हाइपर स्केलिबल क्लाउड नेटिव कंटेंट मैंजमेंट सिस्टम के लिए करार करा है ये दिखाता है किस तरह की फॉवर्ड लोकिंग डेटल केपिबिलिटीज है केल्टन टेक के पास हाल में इस कंपनी ने Food Corporation of India FCI से पाँच मिलियन डॉलर से जादा का कॉंट्राक्ट बैक करा है उनके लिए Human Resource Management System इंप्लिमेंट और मेंटेन करने के लिए इस तरह की पैटिगे की कंपनी में बात कर रहा हूँ Financial Performance आपनों की स्क्रीन पर आएगा IT कंपनी इसके लिए FY20 और FY19 चैलेंजिंग साल था उसके बाब जूद इस कंपनी की टॉप लाइन थी पिछले साल 770 क्रोड रुपे की 116 क्रोड का EBITDA 15% के Margin और मुनाफ़ा 71 क्रोड रुपे का इस कंपनी ने लास्ट यह जब मैं कहरा था FY20 फ्रेंशल्स प्रेशर में थे सारे साथ रुपे का EPS क्लॉक करा उस लिहाद से यह कंपनी इस समय सारे 9 के P.E. मुल्टिपल पर ट्रेड कर रही है और ऐसे ही एक और बॉन डिजिटल अचाहिल कंपनी जिसको बजार आजकल बहुत तारीफ करता है वो 65 के ट्रेलिंग P.E. पर 65 के ट्रेलिंग P.E. पर ट्रेड कर रही है तो यह कंपारिसंस नहीं है लेकिन यह कंफोर्ट देता है जिस तरह के वैलुएशन पे डिजिटल कंपनी ट्रेड करती हूँ के लिए कह रहा हूँ एक आज खोजा है तो किल्टन ट्रेड नाम की कंपनी जिसे रडा पर रखिएगा आई टी और एक बैतरी डिजिटल पेकिता हूँ